भारतीय टीम के लिए एक अच्छी खबर और उसी के साथ साथ कुछ बुरी खबरें भी हैं, उससे अवगत कराते हैं आपको। पहली खबर यह है कि शुभमन गिल रूल्ड आउट हो चुके हैं पहले टेस्ट मुकाबले से, यानी कि Perth में जो मुकाबला खेले जाने वाला है 22 नवंबर से, वहाँ आपको शुभमन गिल नहीं दिखाई देंगे, यानी कि KL Rahul अभी तक इंजरी का कंसर्न था, लेकिन KL Rahul अपनी इंजरी से वापस आ गए हैं। ये एक अच्छी खबर है भारतीय टीम के लिए कि KL Rahul जो उनके एल्बो में इंजरी हुई थी, उसके बाद वो मैदान से वापस चले गए थे, बल्लेबाजी नहीं कर पा रहे थे, तो उनको एक दिन के, के रेस्ट को रेस्ट दिया एक दिन का, उसके बाद रेस्ट के बाद अब KL Rahul वापसी कर चुके हैं। लेकिन शुभमन गिल के जो फील्डिंग करते टाइम जो लेफ्ट हैंड के थंब में इंजरी हुई थी, वहां पर फ्रैक्चर बताया गया है और इसके बाद शुभमन गिल पहले टेस्ट मैच में उपस्थित नहीं होंगे और पॉसिबल ये है कि वो पूरी सीरीज के लिए अब रूल्ड आउट हो सकते हैं, बाहर हो सकते हैं। हालांकि पहले टेस्ट से बाहर रहेंगे, इसकी आधिकारिक घोषणा हो चुकी है। तो ऐसे में रोहित शर्मा भी नहीं है, क्योंकि रोहित शर्मा कुछ पर्सनल रीजन से घर पर हैं और पहले कुछ मुकाबले में अवेलेबल नहीं रहेंगे। शुभमन गिल अब रूल्ड आउट हो चुके हैं। KL Rahul तो वापस आए हैं, लेकिन KL Rahul उस लय में नहीं है, उस फॉर्म में नहीं है। लेकिन ऐसे में टीम को KL Rahul पर भरोसा करना पड़ेगा, KL Rahul से ओपनिंग करानी पड़ेगी, जिसके हिंट दी थी गौतम गंभीर ने भी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में। उन्होंने कहा था कि KL Rahul बल्लेबाजी कर सकते हैं, नंबर एक पे भी, तीन पे भी, पांच पे भी, जैसे कि हम जानते हैं कि वो बल्लेबाजी कर सकते हैं, लगातार बल्लेबाजी करते आए हैं। लेकिन इसके साथ साथ आपको एक और अपडेट बताते हैं, सौरव Ganguly ने एक बड़ा आरोप कह सकते हैं लगाया गया, आपसे एक बड़ी नसीहत दी है। हालांकि आरोप इसको कहना लाजमी नहीं होगा, नसीहत कह सकते हैं। सौरव Ganguly ने कहा है कि अगर मैं रोहित शर्मा की जगह होता तो मैं उत्सुक होता Perth में पहला मुकाबला खेलने के लिए, क्योंकि बतौर कप्तान आप तीन जीरो से अपने घर पर न्यूजीलैंड से आ रहे हैं। ऐसा भारतीय क्रिकेट के इतिहास में आज तक हुआ नहीं है कभी कि कोई टीम आके भारतीय टीम को उसके घर में तीन शून्य से हरा दे, लेकिन रोहित शर्मा की टीम को तीन जीरो से हार का सामना करने को मिला है। इसके बाद जब ऑस्ट्रेलिया की जो सीरीज है, काफी इंपॉर्टेंट सीरीज हो जाती है उस लिहाजे से, क्योंकि आप पहले व्हाइट वॉश होके आए हैं और अगर आपको प्रॉपरली वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई करना है तो ये पांच मुकाबले बहुत जरूरी होने वाले हैं। लेकिन ऐसे में सौरव Ganguly ने बोला है कि मैं रोहित शर्मा की जगह होता और अगर घर की स्थिति मेरे अंडर कंट्रोल होती तो फिर मैं बहुत उत्सुक होता वहां पर जाने के लिए, पहला मुकाबला खेलने के लिए और पहले मुकाबले को जीत से शुरू करके डोमिनेट करने के लिए, ऐसा सौरव Ganguly ने कहा है। और इसी के साथ आपको बता दें कि शुभमन गिल रूल्ड आउट हो चुके हैं और KL Rahul injury से रिकवर हो चुके हैं। ऐसे में अगर हमें वहां पर शुभमन गिल खेलते हुए नहीं दिखाई देते और हमें नहीं मिलते हैं वहां पर रोहित शर्मा भी, तो ऐसे में साफ यही है कि ध्रुव जुरेल को जगह मिलने वाली है और ओपनिंग करते देख सकते हैं KL Rahul और नंबर तीन पर आपको विराट कोहली देखने को मिलेंगे और चार पर ऋषभ पंत या फिर ध्रुव जुरेल, आपको इन दोनों में से कोई बल्लेबाज खेलते हुए दिख सकता है अकॉर्डिंग टू कंडीशन, क्योंकि ऋषभ पंत तो एक हर वाला खिलाड़ी के तौर पर है, कंडीशन के हिसाब से उन, आप उनको आगे पीछे खिला सकते हैं, वो हर जगह स्कोर करते हैं। तो ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि टीम इंडिया का कॉम्बिनेशन क्या होगा। लेकिन खबर यही है शुभमन गिल बाहर हो चुके हैं, रोहित शर्मा अवेलेबल नहीं है और एक अच्छी खबर ये है कि KL Rahul रिकवर करके वापस आ चुके हैं और प्रैक्टिस उन्होंने दोबारा स्टार्ट कर दी है। हालांकि क्या है इस पर आपकी राय, कमेंट करके बताइएगा और अपना ओपनिंग पेयर भी बताइएगा कि आप शुभमन गिल, KL Rahul और यशस्वी जायसवाल को ओपन करते देखना चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि अभिमन्यु ईश्वरन ओपन करें। अपनी राय दीजिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए धन्यवाद।